बातें करते हम खेतों की और उसके रखवाली की।
बाग बगीचा फल फूलों और फसलों की।
हम बीजों की बातें करते उत्तम जल संसाधन की।
हम तकनीकी बातें करते फसलों के उत्पादन की।
हर किसान का सपना सच हो जीवन सुखद बनाने को। गांव-गांव
गांव-गांव के हर आंगन का
प्यारा सा ये दर्शन, KRISHI Darshan, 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 कृषि दर्शन।
कार्यक्रम कृषि दर्शन देखने वाले सभी दर्शकों को नमस्कार, जोहार। जी हाँ, हम जानते हैं कि आप हमारे इस कार्यक्रम का बेसब्री से इंतजार करते हैं कि कृषि जगत से जुड़ी तमाम महत्वपूर्ण जानकारियाँ हम आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से पहुंचाते हैं। तो चलिए आज के इस अंक में भी बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं जो हम आपको देंगे, मगर उससे पहले हम आपको दिखा देते हैं कृषि समाचार।
नमस्कार, कृषि समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं मृदुला। आइए देखते हैं आज कृषि समाचार में क्या है खास। गौपालन के लिए ले सकते हैं मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना से लाभ। मछली पालन के विकास के लिए चलाई जा रही है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। मसूर के बेहतर उत्पादन के लिए लगाएं उन्नत प्रभेद पी एल चार सौ छह। अब समाचार विस्तार से। राज्य के पशुपालक मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के तहत देसी और संकर दोनों नस्लों का गौपालन कर सकते हैं। संकर नस्ल में जर्सी और देसी नस्ल में साहिवाल, रेड सिंधी या थार पारकर गौपालन के लिए अनुदान ले सकते हैं। इसमें दो दुधारू गौपालन के लिए महिला लाभुक और दस दुधारू गौपालन के लिए सभी श्रेणी के लाभुकों का चयन किया जाएगा। इस योजना से लाभ लेने के लिए जिला गव्य विकास कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। मछली पालन में रोजगार के अवसर और आमदनी को बढ़ोतरी के लिए इसके हर पक्ष को मजबूत किया जाना जरूरी है। इसमें आधारभूत सुविधा, संरचना, गुणवत्ता, तकनीक, प्रबंधन सबको आधुनिक और सुदृढ़ किया जाना आवश्यक है। इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए राज्य के मछली पालकों को प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का लाभ दिया जा रहा है। मछली पालक इस योजना से लाभ लेने के लिए जिला मत्स्य कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। किसी भी फसल से गुणवत्तापूर्वक उपज लेने के लिए मिट्टी में पोषक तत्वों की मात्रा संतुलित होना आवश्यक है। सब्जी फसलों में अक्सर फल कटने या पौधों में जड़ गलन और सड़न की समस्या आती है। इससे बचाव के लिए मिट्टी में पोषक तत्वों की मात्रा को देखते हुए पोटाश, बोरान और कैल्शियम का छिड़काव कर सकते हैं।
जैसे कि यह पौधे की जो क्वालिटी है वो क्वालिटी डिपेंड करती है पोटेशियम पे। पोटेशियम जो होता है जो उसका क्वालिटी अच्छे से बढ़ाता है। अगर पोटेशियम की मात्रा यहाँ पे बहुत से किसान हैं जो सिर्फ यूरिया और डीएपी यूज़ करते हैं, पोटैश कभी यूज़ नहीं करते। तो हमें पोटैश का यूज़ करना है, पोटैश से उसकी क्वालिटी अच्छी इम्प्रूव होती है। उसके साथ साथ बोरॉन, जो बोरॉन है वो अगर कम हो जाएगा तो वो आप देखेंगे टमाटर या ये ठीक से क्रैक होता है, मतलब कट जाता है वो, या फिर कोई फल है वो कटने लगता है, वो किसकी कमी है? बोरॉन की कमी है। तो हमें बोरॉन जो बोरॉन का भी हमें एक स्प्रे करना है जब हम उसकी डेफिशिएंसी देखते हैं। ये अम्लीय मिट्टी है, यहाँ तो कैल्शियम की कमी है। आप देख सकते हैं कि पौधा गलने लगता है या पिलपिला होता है, जैसे टमाटर है ना नीचे से कहीं गलने लगता है, उसका वो कारण है कि उसमें कैल्शियम की कमी होती है। तो हमें एक तो पहले तो अपनी अम्लीय मिट्टी है तो हमें चूना का उपयोग करना ही है हर फसल के लिए पहले, और है ना जैसे अच्छे से क्वालिटी बढ़ाना है तो पोटैश और बोरॉन का भी इस्तेमाल करना है।
राज्य के जो किसान रबी दलहनी फसल मसूर की खेती करना चाहते हैं, वे वर्तमान तिथि से लेकर 15 नवंबर तक बुआई कर लें। झारखंड में मसूर से अच्छी उपज लेने के लिए उन्नत प्रभेद पी एल चार सौ छह, पी एल छह सौ उनचालीस या के एल एस दो सौ अठारह लगाएँ। मसूर की बुआई में 30 किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की दर से लगाएँ। उन्नत प्रभेद पी एल चार सौ छह की बुआई में कतारों के बीच 25 सेंटीमीटर और पौधों के बीच 8 सेंटीमीटर की दूरी रखें, जबकि पी एल छह सौ उनचालीस और के एल एस दो सौ अठारह की बुआई में कतारों के बीच 25 सेंटीमीटर और पौधों के बीच 10 सेंटीमीटर की दूरी रखें। मसूर के ये तीनों प्रभेद 125 से 130 दिन में तैयार हो जाते हैं और इनकी उत्पादन क्षमता 15 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर है। अभी कई खरीफ फसल लगाए जा चुके हैं और कई लगाए जा रहे हैं। इस मौसम में विभिन्न फसलों की बुआई और खेत में खाद डालने के लिए कृषि उपकरण फर्टिलाइजर कम सीड ब्रॉडकास्टर का उपयोग कर सकते हैं। इसकी कार्यक्षमता दो एकड़ प्रतिदिन है। आइए जानते हैं लत्तेदार सब्जी फसलों में वयस्क कीटों के रोकथाम के उपाय के बारे में। लत्तेदार सब्जी फसल में वयस्क कीटों के रोकथाम के लिए खेत में जहरीला चारा डालें। प्रति एकड़ की दर से एक किलोग्राम कोहड़ा को अच्छी तरह से मसल दें। इसमें 100 ग्राम गुड़ और 10 मिलीलीटर मालाथियान दवा मिलाकर जहरीला चारा तैयार करें और इसे खेत में चार से पाँच स्थान पर रख दें। एक फसल मौसम में दो से तीन बार ये उपचार कर सकते हैं। और अब एक नजर राज्य के पाँच प्रमुख शहरों के मौसम के मिजाज पर। आज राज्य के पाँच प्रमुख नगरों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान कुछ इस प्रकार दर्ज किए गए। रांची का अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 19 डिग्री सेल्सियस।
जमशेदपुर का अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 22 डिग्री सेल्सियस। मेदिनीनगर का अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 20 डिग्री सेल्सियस। देवघर का अधिकतम तापमान 34 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 21 डिग्री सेल्सियस। और धनबाद का अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 22 डिग्री सेल्सियस रहा। कृषि समाचार में आज इतना ही। अगले दिन अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ ताजा तरीन खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, जोहार।
तो किसान भाइयों, आप देख रहे थे कृषि समाचार, जिसमें आपने कृषि संबंधी ढेर सारी जानकारियां प्राप्त की। मौसम के मिजाज से लेकर मंडी के भाव के बारे में भी आपने जाना। जानकारियां तो अभी और भी हैं जो हम आप तक पहुंचाएंगे, मगर उससे लेते हैं एक छोटा सा विराम।
भारत सरकार का हर प्रयास किसानों को दे रहा है एक नई आस। देश के किसानों की खुशहाली और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए भारत सरकार समर्पित है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में कृषि क्षेत्र में किए गए निरंतर प्रयासों के फलस्वरूप देश खाद्यान्न व बागवानी के क्षेत्र में आत्मनिर्भर हो चुका है और देश में दलहन का उत्पादन भी बढ़ा है। इसी तरह भारत सरकार ने खाद्य तेलों के उत्पादन को बढ़ाने के भी अनेक प्रयास किए हैं। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत सरकार ने दूरदर्शी निर्णय लेते हुए राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन ऑयल पाम की शुरुआत की है। इस मिशन से देश भर के किसानों को बहुत लाभ मिलेगा। कृषि के पूंजी निवेश में वृद्धि होगी, खाद्य तेल आयात पर देश की निर्भरता कम होगी और रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे।
खाने के तेल में आत्मनिर्भरता के लिए अब राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन ऑयल पाम का संकल्प लिया गया है। इससे किसानों को तो सीधा लाभ होगा ही, गरीब और मध्यम वर्ग के परिवारों को सस्ता और अच्छी क्वालिटी का तेल भी मिलेगा। यही नहीं, ये मिशन बड़े स्तर पर रोजगार का निर्माण करेगा।
इस मिशन के अंतर्गत ऑयल पाम का रकबा और पैदावार बढ़ाने पर जोर देने के लिए सरकार ने 11,000 करोड़ रुपए से अधिक की सहायता राशि निर्धारित की है। मिशन के तहत सरकार ने ऑयल पाम की खेती के लिए रोपण आदि की सहायता में बढ़ोतरी करते हुए पहले मिलने वाले बारह हजार रुपए प्रति हेक्टेयर को बढ़ाकर उनतीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर तक कर दिया है। ऑयल पाम के पुराने बागों के पुनरुद्धार के लिए ढाई सौ रुपए प्रति पौधा के हिसाब से विशेष सहायता दी जा रही है। पौधारोपण सामग्री की कमी दूर करने और बीजों की पैदावार करने वाले बागों को भी सहायता दी जाएगी।
इसके तहत 15 हेक्टेयर ऑयल पाम उद्यान के लिए 80 लाख रुपए तक की सहायता राशि दी जाएगी। इसके अलावा नर्सरी विकास के लिए 40 लाख रुपए तक तय किए गए हैं। पूर्वोत्तर और अंडमान राज्यों के लिए विशेष सहायता का भी प्रावधान है। ऑयल पाम के किसान ताजे फलों के गुच्छे यानी एफएफबी का उत्पादन करते हैं, जिनकी वर्तमान में कीमतें अंतर्राष्ट्रीय मूल्यों में उतार चढ़ाव के आधार पर तय होती हैं। पहली बार केंद्र सरकार ताजे फलों के गुच्छे की कीमत के लिए किसानों को आश्वासन दे रही है। ये व्यवहार्यता मूल्य यानी वीपी कहलाएगा, यानी किसानों को कोई घाटा नहीं होने दिया जाएगा। व्यवहार्यता मूल्य वीपी तय करने की शुरुआत 1 नवंबर से होगी और अगले वर्ष 31 अक्टूबर तक जारी रहेगी। इसे ऑयल पाम वर्ष कहा जाएगा। इस योजना के तहत वर्ष 2025-26 तक ऑयल पाम का रकबा 6.5 लाख हेक्टेयर सृजित करने और कच्चे ऑयल पाम की पैदावार वर्ष 2025-26 तक 11.20 लाख टन पहुंचाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। सरकार के इस महत्वपूर्ण निर्णय से देश में ऑयल पाम की खेती करने वाले किसानों में विश्वास पैदा होगा और वे खेती का रकबा बढ़ाएंगे। इस तरह पाम ऑयल का उत्पादन भी बढ़ेगा, जिससे किसानों की आय बढ़ेगी और ग्रामीण अर्थव्यवस्था भी सुदृढ़ होगी।
वैसे तो झारखंड के किसान विभिन्न तरह की फसल उगाते हैं, मगर आज हम बात कर रहे हैं वैसे किसान की जो तिलहन फसल की खेती करना चाहते हैं और इससे उनको क्या लाभ हो सकता है, ये तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां हम आपको देंगे और इसी के लिए हम आपको जोड़ देते हैं स्टूडियो से।
किसान भाइयों नमस्कार। कृषि दर्शन कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, मुख्य फसल जैसे चावल या सब्जी फसलों के साथ साथ बड़े पैमाने पर किसान भाई तेलहनी और दलहनी फसलों की भी खेती करते हैं। किसान भाइयों, तेलहनी फसलों की खेती का ये समय है और बहुत सारे किसान भाई तेलहनी फसलों की खेती करना चाहते हैं और साथ ही साथ इसकी उपयोगिता के बारे भी जानने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कृषि से जुड़े हुए नहीं हैं, लेकिन उनको इसकी जानकारी चाहिए होती है। किसान भाई, आज के कार्यक्रम हम आपको ये बताएंगे कि आप अगर तेलहनी फसलों की खेती करना चाहते हैं तो किस तरह से करें और साथ ही साथ इसकी उपयोगिता क्या है, किसान भाई इससे कैसे लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर मनोज कुमार सिंह स्टूडियो में मौजूद हैं। डॉक्टर मनोज कुमार सिंह दिव्यांग कृषि विज्ञान केंद्र में बतौर फसल वैज्ञानिक कार्यरत हैं। डॉक्टर साहब, इस कार्यक्रम में आपका स्वागत है। नमस्कार।
नमस्कार।
किसान भाइयों, तमाम जानकारियां हम आप तक पहुंचाएंगे, आप हमारे साथ बने रहिए। डॉक्टर साहब, जब हम तेलहनी फसलों की बात करते हैं, दो चीज़ें, झारखंड में तेलहनी फसलों की खेती बड़े पैमाने पर किसकी की जाती है और क्या संभावनाएं दिखती है यहाँ पर तेलहनी फसलों की खेती की?
झारखंड में लगभग तिलहनी का लगभग साढ़े पाँच लाख हेक्टेयर ज़मीन पर तिलहन की खेती की जाती है, सब मिला करके।
हम्म हम्म
इसमें व्यापक पैमाने पर ये रबी सीजन में सरसों की खेती की जाती है, सबसे ज़्यादा इसी का क्षेत्र है और दूसरे नंबर पर आपका तीसी आता है।
हम्म
तो इसको जो है हम लोग जो है सरसों को ही मान करके चलते हैं कि हमारे झारखंड के लिए तिलहनी में सरसों प्रमुख रूप से हो रही है।
हम्म। और बहुत सारी जगहों पर सूर्यमुखी वगैरह की खेती की जाती है, लेकिन झारखंड में इसकी खेती बड़े पैमाने पर नहीं होती है।
जी।
डॉक्टर साहब, जब आप सरसों की खेती की बात करते हैं, सबसे पहले तो जो किसान भाई इस वक्त लगाना चाहते हैं उनके लिए एक बड़ी समस्या होगी, वो समझना ये चाहेंगे कि अगर हम तिलहनी फसल लगाएं तो भूमि के चुनाव में क्या सावधानी रखें, किस तरह की ज़मीन अच्छी होगी?
देखिए किसान भाई, जो तिलहन है सरसों, इसके लिए बहुत अच्छी ज़रूरत नहीं होती है कि ज़मीन बहुत हमारी उर्वर फर्टाइल हो तभी हम वहाँ करें। तो अगर आपकी ज़मीन उतनी उर्वर नहीं है तो भी करेंगे। और तिलहन खेती में आपका खर्च जो है, लागत खर्च बहुत कम होता है। इसका जो है इनपुट जो है आपका बीज में बहुत कम खर्चा आता है और इसमें कीड़े बीमारी भी बहुत ही कम रहते हैं दूसरों की अपेक्षा। तो इसलिए हमें कम खर्च वाली ये खेती है और इसमें पानी भी ज़्यादा नहीं लगता है। तो हम सभी को ये कोशिश करना चाहिए कि जो भी हमारी ज़मीन खाली होने जा रही है तो हम उस पर खेत को जल्दी जल्दी खाली करने की कोशिश करें और उसमें तिलहन की प्लानिंग शुरू कर दी जाए।
बिल्कुल। तो जब खेत खाली हुए तो फिर जो भी फसल लगी हुई होगी उस खाली होने के बाद क्या तैयारी करें ताकि फसल अच्छी हो?
किसान भाई, धान कटने के बाद ये देखेंगे कि हमारी खेत जो है पका हुआ है तो ट्रैक्टर से उसमें दो बार जुताई करेंगे और साथ ही साथ ये ध्यान रखेंगे कि हम जो है जुताई करते जाएं और फिर उसको पाटा भी चलाते जाएं। उसकी नमी को संरक्षित करना है, नमी को बचा करके रखना है, क्योंकि नमी अगर उड़ जाएगा और सरसों लगाने के बाद हम पानी देंगे तो वो जो पपड़ी बना लेता है तो दिक्कत होता है जर्मिनेशन में।
हम्म।
इसलिए उसकी नमी को संरक्षित करते चलना है और मिट्टी भुरभुरी हो जाए और लेवल में मिट्टी हो जाए तो आप जो है समझिए कि हमारा खेत तैयार हो गया। उसी समय जो भी हमें गोबर खाद उद देने की व्यवस्था करना है तो मिट्टी में मिला करके बढ़िया ढंग से जुताई करके मिट्टी में मिल गया, पाटा लगा देंगे, लेवल हो गया। उसके बाद हम अपना खेत में जो, जो आगे की प्रोग्राम है उसको ले जाएंगे।
बिल्कुल। आपने बात की खाद और उर्वरकों की। बहुत सारे किसान भाई हैं जो सही मात्रा में उर्वरकों का प्रयोग नहीं कर पाते हैं, उनको जानकारी नहीं होती है, कभी ज़्यादा कभी कम हो जाता है। तो आप क्या सलाह देंगे किसान भाइयों की कि उर्वरकों का प्रयोग किस तरह से करें और कौन-कौन से उर्वरकों का प्रयोग करें?
देखिए सभी किसान भाई, अगर आपकी इच्छा है कि हमें प्रति एकड़ लगभग छः से सात कुंटल उपज मिले सरसों, तो उसके लिए आपको जो है अर्थात पंद्रह कुंटल आपका प्रति हेक्टेयर प्राप्त हो, तो उसके लिए आपको उसका भरपूर भोजन के रूप में 80 60 40, 80 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस, 40 kilogram potash.
हम्म।
तो ये जो है अगर आप उसको देते हैं तो आपको भरपूर बढ़िया ढंग से उत्पादन मिलेगा। और अगर चाहते हैं कि हमें और थोड़ा बढ़िया ढंग का क्वालिटी की चीज़ मिले तो उसमें जिंक सल्फेट, इसको भी आप कोशिश करेंगे हम अपनी ज़मीन में दें। बुआई के समय भी दे सकते हैं या आपका जब सेकंड सिंचाई करते हैं तो उस समय भी दे सकते हैं। उससे क्या होगा कि उसमें तेल का भराव ज़्यादा होगा, दाने का संख्या बढ़ेगा, दाने का साइज भी बढ़ेगा और उसमें चमक आएगा, तो तेल की मात्रा जो है उस परसेंटेज भी बढ़ जाएगा।
हम्म।
तो दिमाग में ये रखें कि हमको जिंक सल्फेट, जिंक और सल्फर दोनों का उपयोग करने से हमारे तेल के जो भी तेल वाली चीज़ें करते हैं तो उसमें ये अच्छा रहता है।
बिल्कुल। तो जैसे उर्वरकों का प्रयोग करना है डॉक्टर साहब, तो क्या उर्वरकों का प्रयोग एक ही बार कर लें या उसको कुछ आ, कई भागों में बांट कर करें?
देखिए, उसमें डीएपी जो है, डाई अमोनियम फास्फेट, ये शुरू में ही देना है क्योंकि इसका जो पौधा प्राप्त करता है बहुत ही धीरे धीरे ये रिलीज होता है, तो इसलिए शुरू के टाइम में देंगे। पोटाश भी शुरू में दे देंगे और जो नाइट्रोजन है उसको कोशिश करेंगे दो भाग में तोड़ करके उसको देने की कोशिश करेंगे। कहीं कहीं लोग तीन भी बार में भी इसको तोड़ते हैं, तो आप कम से कम दो बार में इसको देने की कोशिश करें। बुआई के समय दे दिए और फिर उसके बाद तीस से पैंतीस दिन के बाद आप इसको कोशिश करेंगे देने के लिए। कुछ भाई बंधु उसको जो है आप तीन बार में देने की कोशिश करते हैं तो फूल आने के पहले भी देते हैं, लेकिन कम से कम दो बार में उसको, उसकी मात्रा को ही दो बार में तोड़ करके आप दीजिए।
हम्म। बिल्कुल, ये तो बात हो गई कि आप किस तरह से खेत की तैयारी करें या किस तरह से लगाएं। डॉक्टर साहब, जब हम प्रभेदों की बात करते हैं तो कई तरह के प्रभेद बाज़ार में उपलब्ध हैं। कौन से ऐसे प्रभेद का चुनाव करना चाहिए ताकि किसान भाइयों को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले?
किसान भाई, पहले तो बहुत किसान हम वरुणा लगाते थे, लेकिन अभी वो करीब चालीस पैंतालीस साल पुरानी हो गई वैरायटी।
हम्म। हम्म।
तो अभी के टाइम में बहुत अच्छी अच्छी वैरायटियाँ आई हैं। पूसा ये अग्रणी आई थी, पूसा तड़क, महक, ये भी आई थी ये सीरीज, ये धीरे धीरे चली गई। उसके बाद फिर आई भरतपुर सरसों एक, भरतपुर सरसों दो, ये भी जो है अच्छा काम किया। लेकिन अभी आ गया पूसा सरसों तीस, पर पूसा सरसों अट्ठाईस, पूसा सरसों छब्बीस, पूसा सरसों इकतीस, डबल जीरो सीरीज की आ, भी आई जो है। तो ये सरसों जो है आप में तेल की मात्रा ज़्यादा है और ये स्वास्थ्य के लिए भी जो पूसा सरसों तीस है यह बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि इसमें यूरेसिक एसिड की मात्रा कम है, जो हमारे हार्ट के लिए बहुत ही स्वास्थ्यप्रद है।
हम्म।
तो ये जो है बायोफोर्टिफाइड के नाम से भी जानी जाती है वेराइटी, तो इसलिए ये सरसों कि कोशिश करिए बाज़ार में आपको हो, या एनएससी से हो, या कृषि विज्ञान केंद्र से हो, या कृषि विश्वविद्यालय से हो, जहाँ भी मिले आपको ये यूरेसिड एसिड कम वाली जो है, जो प्रभेद है, इसको लगाने की कोशिश करें। जैसे पूसा सरसों तीस, ये तो अभी जो रांची कृषि विज्ञान केंद्र था, यहाँ पे लगभग तीस कुंटल सरसों का सीड किसान लोग ले गए, बहुत ज़्यादा मांग है।
हम्म। मांग है इसकी। हम्म हम्म।
तो उसका उत्पादन भी अच्छा है, लगभग पंद्रह से लेकर के अठारह कुंटल नॉर्मल कंडीशन में, और अधिकतम तो आपका बाईस से लेकर के चौबीस कुंटल तक जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम किसान भाइयों से यही आग्रह है कि आप अपना जो बीज रहेगा उसमें ये कोशिश करें कि हम बीज तो अच्छे तरह से ले आएँ, और साथ ही साथ उसमें अगर गोबर की खाद भी थोड़ी मात्रा मिल जाता है तो आपका प्रति एकड़ लगभग एक ट्रैक्टर या दो ट्रैक्टर के आसपास, तो उसको भी मिलाएंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा।
हम्म। बिल्कुल। तो ये लगाने की विधि में भी कुछ ध्यान रखना चाहिए किसान भाई कि कैसे लगाएं ताकि उपज अच्छी हो?
लगाने के लिए सरसों का आप एक तो ब्रॉडकास्टिंग से लगाते हैं, क्योंकि इसमें बीजा बहुत कम लगता है।
हम्म।
बीजा आपका मात्र पाँच किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। लेकिन आजकल जो हाइब्रिड सीरीज की आई है, ये तो हम अगर इसी को भी अगर लाइन से लगाएंगे तो वहाँ पर कहते हैं कि एक किलोग्राम बीजा में काफ़ी आराम से हो जाता है। लेकिन आप छींटा विधि से जाएंगे तो आपका प्रति एकड़ जो है दो किलोग्राम, और अगर लाइन से लगाते हैं तो एक किलोग्राम जो है, तो आपका बीजा प्रति हेक्टेयर की दर पड़ा पाँच पाँच के जी प्रति हेक्टेयर।
हम्म।
तो बीजा बहुत कम रहता है, इसलिए किसान भाई ज़्यादा दे देते हैं और बाद में उसको साग के रूप में उखाड़ लेते हैं, तो उसका स्पेसिंग मेंटेन हो कर देते हैं, तो बाद में उसमें अच्छा ब्रांचेज निकलता है, बढ़िया रहता है।
उखाड़ लेते हैं। हम्म हम्म। डॉक्टर साहब, विगत कुछ समय से कुछ और तकनीकों का विकास हो, जैसे तीसी वगैरह के लिए कि फसल खेत में है ही और फिर हम दूसरी फसल भी लगा रहे हैं, ये क्या तरीका है, कैसे किसान भाई इसका लाभ ले सकते हैं?
देखिए किसान भाई तीसी बड़े अच्छे से पहले लगाते थे, लेकिन धीरे धीरे तीसी को छोड़ते जा रहे।
हम्म। अच्छा।
तो उससे क्या हुआ कि हमारे इंडस्ट्री में तीसी का बहुत मांग है। जो प्लास्टिक पेंट बनता है यही इंडस्ट्री में तीसी जाता है, उसी से प्लास्टिक पेंट बनता है, सारा मार्केट का तीसी चला जाता है। लेकिन अभी स्वास्थ्य की दृष्टि से इसमें जो आपका कोलेस्ट्रॉल जमता है तो उसको क्लियर करने के लिए डॉक्टर लोग भी प्रिस्क्राइब करते हैं तीसी खाओ। तो अभी धीरे धीरे लोगों के अंदर रुझान बढ़ा है, सरकार भी जोर दिया है कि हमें तीसी को लगाना चाहिए। तो तीसी दो तरह से लगता है, एक तो जुताई करके, दूसरा पैरा क्रॉपिंग में। तो किसान भाई जितने सुन रहे हैं, अगर ये आप दिमाग में बांध लीजिए कि हमारा अगर धान अभी कटने में पंद्रह दिन बाकी है तो हम बाज़ार से तीसी ले आएँ, ले आ करके उसको बीजा लगभग डेढ़ा भी कर दीजिए तो उसे धान के खेत में ही छींट दीजिए, पानी कम कर, पानी हटा करके।
हम्म।
और जब धान आपका पंद्रह दिन बाद कटेगा खड़ी फसल के बीच में ही, तो आपका तीसी लगभग तीन इंची दो इंची हो चुका रहेगा।
खड़ी फसल के बीच ही छीड़ दें। हम्म।
तो उस समय अगर बढ़ भी गया कोई बात नहीं, धान के साथ वो भी कटेगा तो और ब्रांच बढ़िया निकलेगा उसमें, तो आपका धान खाली हुआ और आपका तीसी तैयार हो गया, तो आपका जुताई खर्च बच गया, समय बच गया।
हम्म।
तो जब ये ठंडक बढ़ेगा तो तीसी का बढ़िया से विकास होगा। तो पैराक्रॉपिंग के रूप में तीसी ज़रूर से ज़रूर लें। धीरे धीरे किसान लोग अब समझने लगे हैं, तो वे जो है इसको तीसी को लगाएं, जुताई करके लगाएं तो अच्छी बात है। लगभग 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर ये जो है तीसी लगा सकते हैं। और अगर आप जो है ब्रॉडकास्टिंग में देते हैं तो 30 से 35 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव मारेंगे तो आपका बढ़िया ढंग से आपका खेत में धान कट के हटेगा और तीसी तैयार रहेगा। तो इस चीज़ को लाभ लें ज़्यादा से ज़्यादा किसान।
बिल्कुल। और मांग भी डॉक्टर साहब तीसी की, जैसा कि आप बता रहे हैं कि आजकल डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, तो आजकल मॉल्स वगैरह में भी मिलना शुरू हो गया है, तो लाभदायक भी है, किसानों के लिए भी लाभदायक है और आम जनता के लिए भी लाभदायक। तो लाभदायक जो है वो मूल्य की दृष्टि से भी लाभदायक है क्या ये?
हाँ। देखिए, जो अभी जो मॉल में या दुकानों पे मिलता है पैकिंग किया हुआ, एक केजी का लगभग 125 से 30 रुपया केजी रहता है।
हम्म। हम्म।
तो उसको बढ़िया से ग्रेडिंग करके साफ़ सुथरा करके फटक करके उसमें देते हैं। तो उसको लोग रोस्ट करके या अलग अलग तरह से किसी भी तरह से हमें महीने में खाना है। तो किसान भाई आप भी कोशिश करेंगे कि इसको तीसी को खाएं, जिससे आपका ब्लॉकेज क्लियर रह जाए।
हम्म। हम्म।
और साथ साथ ये ध्यान रखेंगे कि तीसी तेल पिराते हैं तो उसको 12 से 15 दिन के अंदर में ख़त्म कर लें जो है, क्योंकि उसमें ये रॉटिंग की प्रॉब्लम हो सकता है आए।
अच्छा। हम्म।
लेकिन आप जो है इसको यूज करेंगे तो जल्दी पिराइए और जल्दी खाइए जो है। तो ये अच्छा है, तीसी बढ़िया है और तीसी को लगाना चाहिए।
जी। बिल्कुल। अ, फिर हम लौट कर आते हैं, सरसों की बात हम कर रहे थे। अ, सरसों के साथ कुछ हम अतिरिक्त भी आमदनी प्राप्त कर सकते हैं, तो किस तरह से? जैसे हमने सरसों लगा दिया, आपने बताया कि प्रभेदों का चुनाव बहुत महत्वपूर्ण होता है, प्रभेद भी किसान भाई ले आए, सारी तैयारी हो गई, अ, उत्पादन भी अच्छा हुआ, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे किसान भाई दूसरे तरह से भी कुछ और लाभ लेना चाहें तो क्या करना चाहिए उनको?
किसान भाई आप अतिरिक्त लाभ के लिए जो भी हम सरसों लगाएंगे चारों तरफ पीला दिखाई देता है तो उसमें पॉलन तो रहता है, साथ ही साथ नेक्टर रहता है, अमृत जो कि जिसको मधु बोलते हैं, वह अगर हम नहीं कलेक्ट करेंगे तो हवा में उड़ जाएगा। तो आप जितना कुंटल सरसों पैदा करते हैं दाना, उसका चौथाई उसमें ये नेक्टर जो है हवा में उड़ने के लिए तैयार बैठा था। तो अगर आपके पास मधुमक्खी पालन करते हैं या मधुमक्खी वालों को सूचित करते हैं तो आपके खेत के आसपास बक्से रखते हैं, तो मान लीजिए आप जो है ये लगभग एक एकड़ में पाँच कुंतल पैदा हुआ कम से कम, तो पाँच कुंटल में उसका चौथाई कर देंगे, लगभग सवा कुंटल आपको मधु वहाँ पे तैयार मिलता जो है।
हम्म।
तो आप उसको उपयोग में लाते तो आपके अतिरिक्त लाभ का साधन होता। तो ये चीज़ दिमाग में रखेंगे कि हमको अतिरिक्त लाभ के लिए मधुमक्खी पालन करना चाहिए और जो मधुमक्खी पालक हैं उनको भी खबर करना चाहिए कि आप जो है हमारे एरिया में ये लग रहा है, तो इसके लिए भारत सरकार का जो भरतपुर सरसों अनुसंधान संस्थान है वो जो है तत्पर है और वह जो है चाहता है कि किसान लोग ऐसा भी कर सकते हैं इंडस्ट्री के रूप में कि हम जो है गांव में तेल बढ़िया शुद्ध लेकर के जाएं, उनको बोलें कि भाई ये एक किलो तेल लो और तीन किलो हमको सरसों दो।
हम्म। हम्म।
तो उससे क्या होता है कि उसका जो खली है, तीन किलो तेल सरसों में एक किलो तेल निकल गया, तो आप तो उसको किसान ले लिया तेल, लेकिन उससे जो है आपको लगभग मान लीजिए सौ के जी लिए हैं या डेढ़ सौ के जी लिए हैं, तो उसमें से तो पचास किलो सर तेल हो गया, सौ किलो अतिरिक्त खली मिल गया।
हम्म। हम्म।
उस अतिरिक्त खली का दाम जो है आपको बाज़ार में लगभग अट्ठाईस रुपया बत्तीस रुपया के जी है।
हम्म।
तो ये किसान को, एक आदमी के एंटरप्रेन्योर को आपको बढ़िया से लाभ का एक रास्ता मिल गया जो है कि आप जो है दिन भर में आप जो है लगभग दो हज़ार अढ़ाई हज़ार रुपया कमा सकते हैं कि अपने बाइक के साइड साइड में जो है हम सरसों ले लिए, किसी गांव में चले गए और वहाँ उनको तेल दिया, अच्छा तेल दिया, वहाँ से सरसों ले लिए, तो ये भी बढ़िया आमदनी का रास्ता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। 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 बिल्कुल।
और दूसरा एक चीज़ देखने को मिला तीसी में कि विदेश में इसका मांग बढ़ा है कि उसका जो फली लगा है, फली और जड़ सहित वे तीस से बत्तीस रुपया केजी खरीदा, सिंगापुर गया, हाँ, और उसको धुल करके वो कार्टून बंद करके गया है और उसके ऊपर पेंटिंग किया गया और बड़े-बड़े होटल मॉल में उसको सजाने के लिए गुलदस्ता के रूप में इसका भी, हाँ, किसानों ने किया तो उनको लगा कि ये, ये तो बहुत अच्छा चीज़ है कि यह ऑर्डर तो उसको ज़्यादा मिला था, लेकिन किसान लोग विश्वास ही नहीं कर रहे थे कि ये भी कोई आय का स्रोत, आय का स्रोत हो सकता है।
बिल्कुल। हम्म। अच्छा, फली और जड़ दोनों, हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, तरीका हो सकता है, आमदनी का एक स्रोत हो सकता है। हाँ, हाँ।
एक दूसरा सरसों है तो आपको मल्चिंग के रूप में जो उसका डंठल रहेगा, तो जहाँ पर आप जो है ये अदरक लगाते हैं या आप जो है वो लगाते हैं या हल्दी लगाते हैं, तो उसके डंठल को मल्चिंग के रूप में उपयोग कर सकते हैं।
हम्म। जी। जी। उपयोग किया सकता है। कहने का जी, जी।
केवल मल्चिंग एक जगह नहीं उपयोग करेंगे, जहाँ पर फूल गोभी पत्ता गोभी है वहाँ नहीं करेंगे, तो इन जगह कर सकते हैं।
वहाँ पर भी उपयोग किया जा सकता है। बिल्कुल, बिल्कुल। कहने का मतलब यह है कि कई तरह से सरसों की फसल या तीसी के फसल से लाभ लिया जा सकता है।
जी।
बहुत अच्छी जानकारी दी डॉक्टर साहब ने, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। किसान भाई आपसे भी चाहेंगे इजाज़त। नमस्कार।